नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, आंख चराचर जगत कोई हर चीज को देख सकती है। ये आंख संसार की हर चीज को देखती है, मगर आंख के अंदर कुछ चला जाए तो उसे देख नहीं पाती। ठीक उसी प्रकार मनुष्य दूसरे की बुराई को देखता है पर अपने भीतर बैठे ही बुराई को नजरअंदाज कर देता है और नहीं देख पाता है। ये सबसे बड़ी समस्या है। जीवन में सफलता का सबसे उत्तम स्रोत है कि मनुष्य अपने बुराइयों को देखे। ये कहना बड़ा सहज है, लेकिन इसको उतारना किसी तपस्या से कम नहीं है। इस पे काम कर लीजिए, जीवन शिखर पे रहेगा। नमो नारायण। नीलांजनम समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छाया मार्तंड संभूतम तम नमामि शनैश्चरम। सूर्यपुत्रो दृगदेही विशालाक्षा सुप्रिया मंदाचार प्रश्नात्मा पीड़ा हर्तम ऐसे नमः कृष्णाय नीलाय शीतकंठाय नमो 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 काल अग्नि रूपाय कृतंचाय च नमो। ओम शम शनिश्चराय नमः। ओम शम शनिश्चराय नमः। ओम शम शनिश्चराय नमः। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, 2023 शनिदेव ने बदली चाल, क्या होगा आपका हाल? 2023 में शनिदेव अपनी मूल त्रिकोण राशि में प्रवेश कर रहे हैं और मूल त्रिकोण राशि कुंभ में दो वर्ष तक शनिदेव रहेंगे। साथियों, प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, जीवन का पूरा पड़ाव शनिदेव के श्री चरणों में गुजरा है और उनसे प्रार्थना है कि जीवन आप ही के चरणों में बीते। एक संदेश लेकर इस राष्ट्र के सामने आया था कि शनि शत्रु नहीं मित्र है। थोड़ा सा समय लूंगा आपका, आपको लगता है कि आपका समय बर्बाद हो रहा है तो यूट्यूब पे व्यवस्था है, फॉरवर्ड कर दें। जो कहने जा रहा हूं वो बहुत जरूरी है। राष्ट्र को संदेश दिया था कि कर्म फल दाता शनि, भाग्य विधाता शनि, परम न्यायाधीश, सर्वोच्च पद पर विराजमान न्याय के दाता शनिदेव, सूर्यपुत्र, छाया संतान, कश्यप पुत्र, कश्यप वंशज, कश्यप अवतार का प्रतीक, नारायण का अनन्य भक्त और महादेव का शिष्य शनिदेव।
और कैसी विडंबना है जो चराचर जगत को भय से मुक्त करता है, उसी से आप भयभीत है। कर्मों में शुद्धिकरण और कर्मों में विश्वास, मां बाप की सेवा, धर्मानुकूल आचरण, राष्ट्रीय प्रेम और ओम शम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करने से शनिदेव की अद्भुत कृपा प्राप्ति होती है। आप कहेंगे कि Daati Maharaj क्या कहना चाह रहे हैं, क्यों भूमिका बांध रहे हैं? क्योंकि बहुत डराया जा रहा है। अष्टम ढैया, चतुर्थ ढैया, मकर की साढ़े साती, कुंभ की साढ़े साती और मीन की साढ़े साती। ये भय इतना है कि आप सोचिए मत। और भय संपूर्ण समस्याओं का कारण है। और मेरा राष्ट्र भयभीत नहीं हो, हर बार एक संदेश लेके आता हूं कि शनिदेव से भयभीत होने की जरूरत। कर्म फल दाता से दाता शनि, धर्म कर्म गति ज्ञान भक्ति सत्य करुणा साधना समाधि सुख वैभव विलासिता, इसका भोग शनिदेव की कृपा के बिना संभव नहीं है। अब कृपा कैसे मिले? तो मां बाप की सेवा, पति पत्नी का आचरण अच्छा, राष्ट्र के प्रति वफादारी, छोटा सा काम। ओम शाम शनिश्चराय नमः। मित्रों साथियों, आज जिस विषय पर आ रहा हूं, 2023 शनिदेव ने बदली चाल तो कर्क राशि का क्या होगा हाल? क्योंकि कर्क राशि वालों के लिए शनिदेव अष्टम भाव से संचरण करेंगे और अष्टम भाव में विराजमान शनिदेव जब कर्क राशि वालों के लिए गोचर करेंगे तो कर्क राशि वालों को शनिदेव की अष्टम ढैया प्रारंभ होगी और इस अष्टम ढैया का तो दवा है शिव देवाधिदेव शनिदेव, और है समस्या आपके पास तो समाधान है शनिदेव। 21 जनवरी 2023 शनि अमावस्या महोत्सव, श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत है। करिए शनि भगवान के दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, जीवन की सभी कष्टों से छुटकारा। श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी, दिल्ली में जो छतरपुर मेट्रो स्टेशन है उसे 4 किलोमीटर आगे है। मित्रों और साथियों, अद्भुत तीर्थ क्षेत्र है और प्रभु के दर्शन करने से आपके जीवन के सारे कष्ट मिटेंगे। दिल्ली एनसीआर के सभी शनि भक्तों से निवेदन कि शनि अमावस्या के इस पावन पर्व यानी 21 जनवरी 2023 पधारे श्री शनिधाम शनि तीर्थ असोला फतेहपुर बेरी में, करिए दर्शन और पूजन के आपके कष्ट मिटे। 17 जनवरी 2023 शनिदेव ने बदली चाल। 2023 में singh rashi का क्या होगा हाल, इस विषय पर आपके सामने हो। साल 2023 शनिदेव और singh rashi क्या बन रहा है संजोग, क्या मिलेगी सफलता और मिलेगा लाभ या होगी परेशानी?
इस विषय को लेकर आपके सामने। singh rashi वालों के लिए शनिदेव छठे और सप्तम भाव के स्वामी होकर सप्तम भाव में अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में धनिष्ठा नक्षत्र में संचरण करेंगे। सत्रह जनवरी को शनिदेव तीस साल के बाद अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में आ रहे हैं और कालपुरुष की कुंडली में शनिदेव यहां ऊंच के होते हैं और सप्तम भाव में सच नामक पंच महापुरुष योग में संचरण करेंगे। सप्तम भाव साझेदार है, पार्टनर है, जीवन साथी है, आपका विवाह है, कामकाज है। अद्वैत कहता है कि आपकी शक्ति है, शैव और अद्वैत कहता है ये प्रकृति है। लगन यदि पुरुष है तो सप्तम भाव प्रकृति है। बाईस अप्रैल से शनिदेव और बृहस्पति देव का त्रिएकादश संबंध रहेगा और शनिदेव और बृहस्पति देव का त्रिएकादश संबंध मणिकांचन योग बनाता है। यहाँ शनिदेव की दृष्टि बहुत शुभता और बहुत पवित्रता आ जाएगी। जिन लोगों को शनिदेव की दृष्टि से भय है, प्रतिकूलता का संकेत कह रहे भी दृष्टि से, उन इस भय से उनको बाहर आ जाना चाहिए। singh rashi वालों के लिए शनिदेव लोपाया में संचरण करेंगे। सप्तम भाव में विराजमान शनिदेव की तीसरी दृष्टि नवम भाव यानी भाग्य स्थान, सप्तम दृष्टि लगन भाव और दसम पूर्ण दृष्टि चतुर्थ भाव पर रहेगी। सप्तम भाव में सत्रह जनवरी से संचरण शुरू होगा और साल भर सप्तम भाव में ही रहेंगे। विद्वानों का मत है, अपना अपना अनुभव, अपना अपना पड़ाव है। शास्त्रों में कई जगह लोगों ने कहा है कि भाई सप्तम भाव में शनिदेव मनोनुकूल प्रदान फल प्रदान नहीं करते, ऐसा कहते हैं। ये अपना अनुभव है लोगों का, पीछे पिछले पचास साल से मेरा अपना अनुभव है। कालपुरुष की कुंडली में शनिदेव यहां उच्च के होते हैं और फिर स्वराशि में है, मूल त्रिकोण राशि में है, ससनामक पंच महापुरुष योग में संचरण करें। मेरा अपना अनुभव ये कहता है कि स्थिति बड़ी शुभ है और राजयोग कारक है। क्योंकि लेकिन शनिदेव यहां पर एक संकेत और एक संदेश भी देते हैं कि सप्तम भाव आपकी प्रकृति और आपकी शक्ति है, आपकी जीवनी शक्ति का संबंध सप्तम भाव से बढ़। आप अपनी शक्ति के प्रति वफादार नहीं रहे, रिश्तों में परिशुद्धता और पवित्रता नहीं रखी, तो थोड़ा सा कलह और पारिवारिक उठापटक और जीवन साथी के साथ मन मुटाव संभावना हो सकती। अन्यथा सप्तम भाव में लाभदायक और अनुकूल फल प्रदान करेंगे शनिदेव। मित्रों, ये मेरा अनुभव है। मूल त्रिकोण राशि है साथियों, और मूल त्रिकोण राशि में विद्वानों का मंत्र, रिसर्च जिन्होंने की उनका मत है, और मेरा अपना यह मत है कि कोई भी ग्रह प्रतिकूल फल प्रदान नहीं करता है। हाँ, परिणाम धीरे मिलेंगे, मिलेंगे जरूर, लाभ मिलेगा जरूर, धन मिलेगा जरूर, व्यापार बढ़ेगा जरूर, काम बनेंगे जरूर। सप्तम भाव को मारक भाव बोला गया है क्योंकि अष्टम से बारहवां भाव है सप्तम। तो सिंह लगन और singh rashi की कुंडली में विद्वानों ने कहा कि स्वास्थ्य को लेकर परेशानी हो सकती, प्रतिकूलता का संकेत नजर आ रहा है।
और कई बार यह अनुभव मैंने भी किया है कि स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए। सप्तम भाव में विराजमान शनिदेव भाग्य स्थान से दृष्टि संबंध स्थापित करेंगे और भाग्य स्थान में मेष राशि में राहुदेव का संचरण है। शनिदेव और राहुदेव, राहुदेव का एक ही प्रभाव है और राहुदेव शनिदेव को अपना गुरु मानते हैं, तो ये प्रतिकूल प्रभाव नहीं रहेगा। हाँ, कार्य में गति धीमी रहेगी लेकिन काम बनेगा। सप्तम दृष्टि लगन भाव को देख रहे हैं, एक बात का ध्यान रखना, थोड़ा सा उत्साह, थोड़ा सा उमंग और आत्मविश्वास को और कमजोर नहीं होने देंगे तो सफलता आपका कदम चूमेगी। हाँ, इस बात को स्वीकार करता हूं, आलस रह सकता है, मनमौजी स्थिति रह सकती, हाँ, अपनी मस्ती, अपना एक आइसोलेशन जैसी अवस्था, जबकि बारहवें भाव से आइसोलेशन में, लेकिन यहां थोड़ा सा व्यक्ति को सुस्ती और आलस या आत्मविश्वास में कमी हो सकती। सप्तम भाव में ऐसा कई बार विराजमान दसम दशि चतुर्थ भाव, चतुर्थ भाव भूमि, भवन, वाहन, प्रॉपर्टी, माता और आपका निज सभी कार्यों में सफलता में मेहनत का पूरा फल मिलेगा। कामकाज को आगे बढ़ाने का अवसर मिलेगा, परंतु कार्य में गति थोड़ी सी धीमी रहेगी, क्योंकि शनिदेव को मैंने ये देखा इन पता कि अवलोकन करते हैं, देते तो धीरे धीरे लेकिन छप्पर फाड़ के देंगे, बिना स्व अवलोकन किए फल प्रदान नहीं करते। बस आत्मबल मजबूत रखे, संयम और धैर्य से काम करे। नौकरी और कारोबार में कोई मोटा परिवर्तन बिना पारिवारिक रजामंदी या सूझबूझ या, या समझदारी पारिवारिक सदस्यों की रजामंदी से करेंगे तो अच्छा रहेगा। हड़बड़ी में, जल्दबाजी में नौकरी और कारोबार में परिवर्तन नहीं करें। जीवन साथी को इग्नोर नहीं करें और शत्रुओं को हावी होने का अवसर न दें, इस बात का ध्यान रखें। लेकिन अपनों के साथ समझौतावादी नीति अवश्य रखें, सफलता जरूर मिलेगी। अब ये मेरा अनुभव है कि शनिदेव जैसा अगर दिग्बली अवस्था में सप्तम भाव में संचरण करेगा और लगन को देखेगा तो, और फिर बृहस्पति देव की समन ऑकल्ट साधना की ओर, चैतन्य सत्ता की ओर मन अग्रसर होगा। साधना की ग्रोथ अद्भुत देखने को मिली, प्रॉपर्टी से अच्छा लाभ मिलेगा। लेकिन डेट और डेडलाइन हमेशा आपके दिमाग में कि इस तारीख को काम करना और इस, इस तारीख तक काम रहेगा, इससे आगे नहीं। डेट और डेडलाइन हमेशा अपनी खोपड़ी में रखना, इस तारीख को काम शुरू करना और इस तारीख को काम समाप्त करना। बहुत से विद्वान भाग्य में व्यवधान की कमी कह सकते हैं, क्योंकि शनिदेव की तीसरी नवम भाव पर है, लेकिन साथियों सप्तम भाव में शनिदेव उच्च के भी तो है। कालपुरुष की कुंड में सप्तम भाव में शनि उच्च के होते तुला राशि होती भाई, फिर मूल त्रिकोण राशि है, ससनामक पंच महापुरुष योग है और बृहस्पति देव के त्रिएकादश संबंध है, इसलिए मैं कह सकता हूं कि शनिदेव भाग्य में कमी नहीं करेंगे। जन्म कुंडली में सूर्यदेव चौथे भाव में वृश्चिक राशि या मकर राशि में है, या शनिदेव सूर्यदेव कुंभ राशि में विराजमान है, या सूर्यदेव उच्च राशि में विराजमान है, या सूर्यदेव दसम भाव में विराजमान है, singh rashi वालों के लिए ये उत्तम लाभ और सफलता का संकेत है। यदि जन्मकालीन कुंडली में सूर्यदेव की स्थिति ऐसी है तो सूर्यदेव के ऊपर से शनिदेव का गोचर बहुत लाभकारी होता है साथियों। सत्रह जून से चार नवंबर तक शनिदेव वक्री होंगे। कुछ विद्वानों का मत है कि सौम्य गरी वक, वक्री होते तो अति सौम्य हो जाते हैं और क्रूर ग्रह जब वक्री तो क्रूर हो जाते हैं। लेकिन विद्वानों का यह भी मत है नहीं, कोई ग्रह जब अपनी मूल त्रिकोण राशि में संचरण करता हो तो सौम्य और शुभ होता है, ये कैसे भूल जाते हैं। तो शनिदेव तो कर्म फल दाता है, उच्च के है, ससनामक पंच महापुरुष योग में है, बृहस्पति से दृष्ट है, और क्या चाहिए। व्यर्थ का भय भ्रम मत पालिए, विशुद्ध शोध के साथ समाज के सामने आना होगा, तभी हमें पता चलेगा। singh rashi वालों के लिए पारिवारिक स्थिति इस वर्ष अच्छी रहेगी। पिछली पारिवारिक परेशानी से मुक्ति मिलेगी, पारिवारिक सदस्य के साथ बैठने का अवसर मिलेगा और अनावश्यक पारिवारिक सदस्य के साथ चल रहे वाद विवादों से मुक्ति मिलेगी। भाई बहनों के साथ शांति और पैतृक संपत्ति का निपटारा होगा। जीवन साथी समन्वय मनोनुकूल रहेगा, परंतु सफलता के मद में अपनों के साथ व्यवहार में संतुलन रखना बहुत जरूरी, क्योंकि आपकी वाणी में कठोरता का समावेश होने से नुकसान ज्यादा हो सकता है। अपनों के साथ मीठापन जरूर चाहिए, आप सही हैं तब भी मीठापन रखिएगा। नक्षत्र गणना आपके पक्ष में, परिवार आपके साथ खड़ा रहेगा। पारिवारिक समन्वय की वजह से पारिवारिक वातावरण खुशियों से भरा रहेगा। जीवन साथी का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा और दाम्पत्य जीवन खुशियों से भरा रहेगा। संतान पक्ष अनुकूल और संतान की शिक्षा और शादी विवाह के मसले सहजता से निपट जाएंगे। नए मेहमान के आगमन की आहट भी इस वर्ष घर में नजर आ रही, लेकिन सभा में विनम्रता और प्यार जरूर आपके होना चाहिए। मेरा तो बस इतना कहना है कि परिवार में सुकून और शांति के लिए अपने झूठे अहम और झूठे वहम पर काबू रखें। साथियों के साथ तकरार नहीं हो, जीवन साथी के साथ तकरार नहीं हो, जीवन साथी कंफर्टेबल रहे, इसके लिए अपने अहंकार को काबू में रखना बहुत जरूरी। कभी-कभी अपनों की प्रशंसा कर देनी चाहिए। कभी-कभी मीठा बोलने से काम चल जाता तो कड़वा बोलकर क्यों समय खराब, आप क्यों अपना दिमाग टेंशन में डालते। आप singh rashi के युवा हैं, विद्यार्थी हैं। वर्ष 2023 कैरियर, कारोबार, नौकरी के साथ साथ शिक्षा में सफलता में मनोनुकूल अवसर आपको देखो, सकारात्मक बुद्धि और पढ़ाई में मन लगेगा। पढ़ाई में रुचि, स्मरण शक्ति अच्छी रहने की वजह से परीक्षा परिणाम अच्छा रहेगा। singh rashi वालों के स्वास्थ्य के दृष्टिकोण 2023 शुभ और मंगलमय नहीं कहा जा सकता। 12 फरवरी से 17 मार्च तक शनिदेव अस्त रहेंगे। 31 मार्च से 23 अप्रैल तक बृहस्पति देव भी अस्त रहेंगे। सेहत संबंधी समस्याओं का संकेत जरूर, स्नायु दुर्बलता, जोड़ों में दर्द, चोट और दुर्घटनाओं की संभावना नजर आ रही। यह समय स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं करें, विशेष सावधानी आपको रखनी पड़ेगी। हालांकि कोई बड़ी बीमारी नजर नहीं आ रही, हल्की फुल्की स्वास्थ्य संबंधी समस्या के प्रति सजग रहना बहुत जरूरी। 22 अप्रैल शनिदेव भाग्य स्थान में जो से संबंध स्थापित होगा ना, वो अद्भुत होगा, क्योंकि वो मेष राशि से संबंध और भाग्य स्थान में बृहस्पति देव संचरण करेंगे, स्वास्थ्य में राहत दिलाएंगे। लेकिन फिर भी खान पान दैनिक दिनचर्या नियमित रखें, समय पे सोए, समय पर उठे, रात्रि जागरण नहीं करें। ये singh rashi वालों के लिए मेरा आंकलन था। नक्षत्र गणनाओं के आधार पर 2023 शनिदेव और singh rashi. प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, न भय भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क, ये अनुभव और ये आंकलन मेरा निजी था। सेकंड ओपिनियन अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी, मैं दबाव कभी नहीं देता। 2023 शनिदेव और singh rashi, कहीं भी आपको परेशानी है, कष्ट है, तकलीफ है, तो शनिवार का व्रत करें, भूमि शयन करें, एक समय भोजन भोजन करें। शाम को किसी गरीब को भोजन कराने के बाद उड़द की खिचड़ी से अपना व्रत खोले। हर शनिवार को शनिदेव के श्री चरणों में तेल चढ़ाए और सूर्य उदय से पूर्व और सूर्यास्त के बाद ओम शम शनिश्चराय नमः की श्रद्धानुसार माला जाप करें और पीपल के वृक्ष के नीचे सरसों का तेल का दीपक जरूर जलाएं सुबह और शाम। विशेष कोई परेशानी है तो मृत्युंजय मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। गंगा स्नान, गौ माता की यथाशक्ति सेवा करें, किसी गरीब का दिल नहीं दुखाए। शनि मंदिर में जरूर जाए, शनिदेव का पूजन करें, तेल चढ़ाए, वहीं बैठकर शनि देव का कवच का पाठ करना बड़ा शुभ रहेगा। प्रत्येक शनिवार को शनिदेव का तेलाभिषेक करें। शनि पतनाम स्तुति, ओम शम शनिश्चराय नमः, ध्वजनी धामनी चैव कंकाली कलह प्रिया कंठ की कलही चात तुरंगी महिषी अजा, ओम शम शनिश्चराय नमः। इस मंत्र का 108 बार जाप करना अति उत्तम रहेगा। लोहे के बर्तन में 8 किलो सरसों का तेल भरकर अपना मुंह देके और ये तेल शनिदेव के चरणों में अर्पित कर लें। पाशुपत स्त्रोत का पाठ करना और सरसों के तेल से पाशुपत स्त्रोत से सोमवार के दिन भगवान शिव के शिवलिंग पर अभिषेक करना बड़ा उत्तम माना गया है। मित्रों साथियों, शनिदेव की अपार कृपा रही और इस विषय पर मैंने खूब काम किया है। यदि आप चाहते हैं कि चाहे वो मृत्युंजय मंत्र हो, चाहे शनि मंत्र हो, चाहे पाशुपत स्त्रोत हो या शनि पतिनाम स्थिति हो, इन मंत्रों का जाप अपने जीवन की खुशहाली के लिए, भाग्य में वृद्धि के लिए, आर्थिक सुदृढ़ता के लिए आप करवाना चाहते हैं तो श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में अद्भुत तीर्थ स्थान है। नीचे नंबर आ रहे, इन नंबरों पर संपर्क करिए। विद्वान ब्राह्मणों से ये जाप संभव है, लेकिन दुकानदारी नहीं भाई, मुझे ये ध्यान रखिए। घर में तुलसी का पौधा होना बहुत जरूरी। हर रोज तुलसी के पौधे में जल और दीपक, जल चढ़ाकर दीपक जरूर जलाएं और तुलसी बांटना, तुलसी का पौधा निःशुल्क बांटना बड़ा शुभ रहेगा। महीने में एक बार विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ जरूर करिएगा, आपके लिए बड़ा उत्तम और बड़ा ही लाभकारी उपाय। ये मैंने अपना अनुभव आप लोगों के सामने रखा, बाकी आप लोगों की मर्जी है। ओम नमो नारायण। हाँ, कहीं कोई भूल हो गई हो, कोई गलती हो गई हो तो विनम्र भाव से दोनों हाथ जोड़कर आपसे क्षमा मांगता हूं। आप सुखी रहे, आप स्वस्थ रहे, समृद्धिशील रहे। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि Daati Maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं।
हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है। और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है Daati Maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें Daati Maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग बीस से पच्चीस पचास लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में इक्कीस सौ रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उसे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि Daati Maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, तो नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।